हेलो एवरीवन, आज की टिप्स हमारी बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है। ये टिप्स आपने पहले कभी नहीं देखी होंगी। इन टिप्स के ज़रिए आप अपनी घर की चीज़ों को और भी अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देर के वीडियो शुरू करते हैं। मेरी सबसे पहली टिप है थ्रेड को लेकर। हमें इन्हें कितना भी सेट कर कर रख लें, लेकिन ये आपस में बिखर ही जाती हैं और इनके धागे जो हैं वो आपस में उलझ से जाते हैं। इन्हें निकालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके लिए मैं बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टिप लेकर आई हूँ। तो आप क्या करें, इस तरह से जो बर्थडे वगैरह में बैलून लगाते हैं जिससे ये टेप आती है, तो इसको आप ले लें और फिर आप इसे काफ़ी लंबा सारा कट कर लें। फिर यहाँ पर सिलाई मशीन का जो बोर्ड होता है उसके नीचे हम इस टेप को लगा देंगे और ऊपर से भी हम इसके कागज़ को हटा देते हैं नीचे से भी। तो उसके बाद में यहाँ पर हम सारी थ्रेड्स जो है इसको हम लगा देंगे। इससे क्या होगा कि इनके धागे भी आपस में मिक्स नहीं होंगे और हमारी थ्रेड जो है वो अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज भी एक ही जगह में हो जाएगी और किसी को भी इस जगह का पता भी नहीं चलेगा। बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टिप है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको सिलाई मशीन के नीचे के पार्ट पर सेट कर दिया है, तो आसानी से हम इसे निकाल सकते हैं। एक थ्रेड को निकालेंगे तो दूसरा धागा भी नहीं निकलेगा। तो कैसी लगी आपको टिप, अच्छी लगी हो तो लाइक कर। दूसरी टिप है मेरी इस तरह के हैंकर को लेकर जो हमारे घर पर अक्सर आते ही रहते हैं कपड़ों के साथ में। ये ऐसे ही पड़े रहते हैं क्योंकि कभी-कभी हम इनका यूज नहीं कर पाते हैं। तो आप क्या करें, हैंकर को एक साइड से निकाल लें, उसके बाद में रबड़ बैंड वगैरह इसमें आप सेट कर दें और आप इस पर जैसे क्लेचर वगैरह हो गए जो हम डेली यूज करते हैं, इनको भी आप लगा कर रख सकते हैं। चश्मे भी आप इस पर सेट कर सकते हैं। आपके पास वॉचेज हो वो भी आप इस पर इस तरह से हैंग कर सकते हैं। इससे जो क्लेचर वगैरह इधर उधर गुम हो जाते हैं वो भी नहीं होंगे, आसानी से हमें मिल जाएंगे। उसके बाद में इस तरह से हम इसे हैंग भी कर सकते हैं। तो ये टिप आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। मेरी अगली टिप है इस तरह के हैंगर को लेकर। ये मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ा था तो मैंने सोचा क्यों ना इसका एक यूज किया जाए। तो ये यूज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा कमाल का कर कर दिखाने वाली हूँ। तो आप क्या करें, एक साइड से हैंगर को इस तरह से निकाल लें, फिर आप इसमें इस तरह से सारे कप जो हैं वो आसानी से सेट कर दें। उसके बाद में इसको आप अच्छी तरह से लॉक कर दें और ये जो बीच का पार्ट है ये हम इस तरह से निकाल देते हैं। अगर आपके हैंगर में ये पार्ट है तो आप हटा दें। तो उसके बाद में इस तरह से हम इसे आसानी से हैंग कर सकते हैं। इस तरह से हमारी किचन में चार चांद लग जाएंगे और बिना पैसे खर्च किए हमने कप ऑर्गेनाइज कर लिए। ऑर्गेनाइजर घर पर ही हमने तैयार कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो कैसी लगी आपको ये टिप? ये टिप अगर आपको सच में अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरह के खाली बॉक्सेस जो हमारे घर पर आते ही रहते हैं। तो ये मेरे पास एक मेहंदी का बॉक्स जो है वो खाली पड़ा था, तो मैंने क्या किया, इस तरह से एक चाकू ले ली और चारों साइडों से बॉक्स को इस तरह से कट कर ली। तो उसको कट करने के बाद में इस तरह के ये पार्ट जो है ये भी हम कट कर देते हैं। चारों साइडों से कट करने के बाद में यहाँ पर मैंने एक कार्डबोर्ड ले लिया है और कार्डबोर्ड को हम इस तरह से साइड में लगा देंगे। इससे छोटा सा बॉक्स जो है वो अलग बन जाएगा।
उसके बाद में हम इसमें नेल पेंट वगैरह, नेल पेंट रिमूवर, गुलाब जल वगैरह रख सकते हैं और साइड के बॉक्स में हम इस तरह से रबड़ बैंड वगैरह भी रख सकते हैं। तो ये हमारा छोटा सा ऑर्गेनाइजर घर पर ही बनकर तैयार हो चुका है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसमें पेपर वगैरह भी लगा सकते हैं। मेरी नेक्स्ट टिप है इस तरह के ब्रश को लेकर जो हमारे घर पर अक्सर पड़े ही रहते हैं, तो इसमें आप क्या करें, इस तरह से सारी कंघियाँ सेट कर दें। इससे कोई भी कंघी गुम नहीं होगी, आसानी से हमें मिल जाएगी। तो आपको ये सारी टिप्स में से कौन सी टिप्स सबसे बेस्ट लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अगर आपको सच में वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय गाइज, मिलते हैं नई टिप्स के साथ।